हे गाइज वाट्सेप वेलकम टू माइ न्यू व्लोग और गाइज अब भी टाइम हो रहा है सुबे के 6.15 और आज संडे है तो पापा दो तिन दिन से एक्सरसाइज करने जा रहे थे लेकिन आज ये कह रहे थे कि संडे है इसलिए मैं नहीं जाओंगा तो आज हमने पापा के लिए कुछ सर्प्राइज रखे है तो अभी पापा को उठाएंगे अरनव आईओ अरनव उठाएगा और गाइस अरनव आ गया है और हम दोनों अभी अभी उठे है अरनव तो बिलकुल अभी उठा है और मैं पाँच मिनट पहले उठा था तो आपको हमारे थोड़ा सा लग रहोगा कि हम नींद में आए तो पापा यहाँ पे सो रहे है तो अरनव उठाए अरनव उठाए फिर भी एक्सरसाइज तो करोई आस तो मा और मम्मी को कह दो पड़ी असन आस तो त्यार कर लेंगे तो खाने के लिए ठीक है बाए अरे हमने आपके लिए वर्क आउट तियार किये आज़ो आस तो मुश्किल है संद्याज तो अर क्यूं करना पड़ेगा हम व्लॉग भी बना रहे हैं आजो चलो यह तो मुश्किल कर दी तो मैं चलो चलो आजो और पापा आलकस उतारने के लिए लेट गई है पापा आप इतने आल से क्यूं बस एक बार सब्सक्राइब कि कुछ फॉल्यूड और बोल्यूड के स्टार्स हुआ है एक्टर्स वो बोले इरेंद्र जी आप तो सब्सक्राइब कती तो जीने तो इसलिए तोड़ा सालसी और पड़ावेड पैटी निए कि उनकी घुजर बिशर में रहें उनकी रोजी रोटी चलती रहें तोड़ा सालसी ओ के मैं मैं पैटी हो गया फनको पतला हमने पापा को जैसे तैसे करके उठा लिया तो चलो अब पापा को थोड़ा सा वर्क आउट कराते हैं तो चलो बाहर चलते हैं तो हम तो बाहर चले गए थे लेकिन पापा यहां पर बैठे-बैठे सोंगे अपर मैं सोया नहीं मैं बगवान का नाम ले रहे हैं तो पापा रेडी हो गया है और जो सबसे पहला सर्प्राइज है वो है रेस नहीं दोड़ना पड़ेगा ठीक है चलो गाइस बाहर चलते हैं चलो तो जो हमारे घर के आगे वाली सड़क है वो तो काफी छोटी सी है इसलिए हम वहाँ पे जाके दोड़ने में सड़क पे वो काफी बड़ी है तो थ्री टू वन गाइज मैं साइकल पे आरो क्वाब बाइब क्वाब क्वाल क्वाब शुष क्या हुआ बीच में तुर्फ गेप हाँ अभी सब आएगा धीरे धीरे एक्सरसाइज भी आएगी तो अभी पापा ने कलोनी के दो चक्कर रेस लगा लिए अब आपा साइकिल चला रहे है नो भाई पापा की तो उतर गई टी-शेट इतना पसीना आगया तो पापा ने रेस और साइक्लिंग का तो कर लिया है और अब कर रहे हैं पापा क्या बोलते हैं इसको एक्सरसाइज अच्छा एक्सरसाइज कर रहे हैं कुछ नाम भी होगा वैसे गाइज मम्मी ने जाडू पोच्चा कर लिया और अब मम्मी भी आ गई है पापा अब भी करके दिखाओ नहीं पापा करेंगे क्यां तो अब आपके लिए एक सर्प्राइज हो रहे हैं उपर चथ पे तो चलो उपर चलो उपर चलो आप वही पर बताएंगे क्या है तो पापा का सर्प्राइज यह पापा को हर डंबल के चार-चार सेट करने है तो 15 किलो का है फिर क्या हुआ आपका वज़न यह 15 किलो के यह 6 किलो के आपका वज़न 102 किलो है और आप यह नहीं उठा सकते आपके लिए थे कुछ नहीं है अरे मुझे तो पांच साथ-दस किलो हुजन कम करना था कोई ओलम्पिक से मैडल थोड़ी ले क्याण है जो मेरे की दिन में जूस निकाल दिया तुम्हें सारा और कौंसा मेरे को दुबारा साथ दी थोड़ी करनी है जो तो तो नहीं करोगे हुआ हुआ है तो अब पापा ने एक डंबल से एक सेट कर ली है अब इसकी बारी है क्योंकि यह सबसे बारी है इससे भी आपको चार सेट करने है पानी दे दे यह काफी भारी वाला है पापा चीटिंग मत करो पानी पीओ गेरो मत पसीने मत दिखाओ तो वही से कंटीन्यू करो पापा के पसीने देख सकते हैं इस में से आदा पानी है यह शेट वाला पानी है बाकी मूँ पे तो असली है तो गाइस हम उपर से अब नीचे जा रहे हैं क्योंकि हमें लग रही है प्यास तो पानी पीने जा रहे है और गाइस अब हम लोग पानी पी के ऊपर आ रहे हैं और गाइस मैंने देख लिया है कि पापा क्या पानी को पसीना बना रहे थे हमने हीडन कैमरा छुपा रखा था तो पापा की पूल खुल गई है तो चलो पापा के साथ एक्टिंग करते हैं और देखते हैं पापा क्या कहेंगे इसके बारे में कि है पापा इतना पसीन कर लें डंबल के सारे जंपलों के तिन-चैट होगे ओ तेरी फ्र चार रेंड दे पाधा तो नहीं रुपाएगा इतना पसील न अग्या ओस तेरी मेरा ये बनियान निचोड़ोगे न तो एक बाल्टी पसीना निचोड़ जाएगा अब तो आज ही मेरे खाल से लगता है पांच किलो जल कम हो गया वो मेरा तो तो चलो हमने व्लॉग तो बनाई रखें व्लॉग में देख लेना आप कितने सेट की है आपने तो चलो अपना बनियान निचोड़ के दिखाओ एक बाल्टी निकलेगा कि एक गिलास भी निकलेगा एक दो इडिन कैमरे थी आप देख लेना व्लॉग में आपने कितना पसीना भाली है मुझे क्या डर है हाथ पंगन को आर्शी क्या पड़े लिख दो पार्शी क्या है क्यों चलो अब चलते हैं और अंदर आपके लिए एक और सर्प्राइज है अभी हम उपर से आ गए है और पापा नहाली है और अब पूछ रहे हैं कि ब्रेकवास्ट में क्या है और जो हम ऊपर बोल रहे हैं कि नीचे आपके लिए सर्प्राइज है वह वही है ब्रेकवास्ट तो चलो आपको दिखाते हैं तो पापा आखे बंद करके हुए आओ और यहां पे बैट जाओ आगे बैट जाओ आपके लिए भी अभी सर्प्राइज है गाईज अब धीरे धीरे आखे खूलो लोकी का जूस लोकी और करेले का जूस और चने अरे ये बीगे और चने ये तो घोडे खाते हैं मैं तो इंसान जीव देखो जीव क्या ये जीव भगवान में न स्वाद और पकवान खाने के लिए बढ़ाई है अब तो नहीं आप डाइट पे आप ये पीना पड़ेगा और चने खाने पड़ेगे लो एक बार जूस पी के दिखाओ जूस तो बहुत कड़वाओ का चले खालो चने खाओ अब पापवाई पूरा फिनिश करेंगे तो गाइस ये था कुछ आज का व्लोग और पापा को आज हमने बुरा फसादिया तो मैं होप करता हूँ आपको ये व्लोग पसंद आया होगा पसंद आया तो इस व्लोग को कर देना लाइक मिलते आपसे जल्दी नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए गुड़ बाई जैहिन जै भारत